Hello everyone, welcome to my new blog. तो ये देखिए मेरे हाथ में क्या है, पालक। तो आज मैं दिवाली स्पेशल थाली बना के तैयार कर रही हूँ। गुड़ वाली खीर बनाऊँगी, मिक्स वेज, शाही पनीर, पालक पूरी और बीट रूट की पूरी। बहुत ही कलरफुल थाली बना के तैयार की हूँ मैं आप लोगों के लिए। ज़रूर से देखिएगा मेरा वीडियो। तो चलते हैं, शुरू करते हैं, बनाते हैं किचन में। तो उसके लिए मैं एक पैकेट दूध पतीले में डाल के गैस पे उबाल ली हूँ। और ये मिनी मोगरा बासमती राइस है जो कि मैं पहले भिगो के रख ली थी खीर के लिए। दूध उबलने के बाद मैं दूध में डाल दी हूँ। और इधर मैं एक कटोरी के हिसाब नाप से आधा कटोरी गुड़ ले ली हूँ और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दी हूँ। आधा कटोरी से तो कुछ कम पानी है और गुड़ को हम पिघला लेंगे। पिघलाने के बाद इसको हम एक दो मिनट तक पका लेंगे। जब गुड़ पिघल जाए हमारा तो इधर हमारा खीर भी बन रहा है, गुड़ भी पिघल रहा है, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो ये मैं पाँच टमाटर ली हूँ, अच्छा पका हुआ लाल टमाटर है। इसको अच्छे से धो के हम काट लेंगे, ऊपर का भाग जो है निकाल देंगे, क्योंकि मैं बिना लहसुन प्याज का बना रही हूँ सारा खाना आज, तो मैं टमाटर का ज़्यादा यूज करूँगी। साथ ही थोड़ा अदरक भी ले ली हूँ। तब तक हमारा ये खीर भी बन चुका है यहाँ पर और गुड़ भी पिघल गया है। तो अब क्या करेंगे, हम इसमें गुड़ को डाल देंगे खीर में। यहाँ पर क्या करना है कि थोड़ा ठंडा कर लेना है खीर को, हमें तुरंत न डालें, नहीं तो दूध फट सकता है। और मिक्स कर लेंगे गुड़ का, छान को छान के ही डालें, पानी नहीं, इसमें पत्थर उत्थर होता है गुड़ में तो छना जाएगा। साथ में ड्राई फ्रूट को भून के डाल दी हूँ मैं, काजू किशमिश बादाम को काट के और डाल दी हूँ। तो, तो खीर हमारा तैयार हो चुका है। यहाँ पे पालक मैं उबाल ली हूँ, पालक को साफ़ करके अच्छे से पतीले में डाल के उबाल ली हूँ ये थोड़ा सा। तो कढ़ाई में गरम तेल डाल दी हूँ सरसों का दो बड़े चम्मच, तेज़ पत्ता, इलायची टुकड़ा, ये खड़े मसाले थोड़े, इलायची दो बड़ी इलायची, लौंग चार पाँच, उसके बाद टमाटर डाल दी हूँ, अदरक का टुकड़ा डाल दिए, ये धनिया पत्ते का डंठल वो डाल देंगे, ये आठ दस काजू है जो पहले भिगो के मैं रख ली थी वो डाल देंगे। साथ ही काला नमक डाल दी हूँ थोड़ा सा, चार पाँच लाल मिर्च सूखी वाली डाल दी हूँ, पहले भिगो के रख ली थी उसको भी। और ये मगज़ के दाने हैं जो डाली हूँ मैं, अगर आपके पास मगज़ के दाने ना हो तो सफ़ेद तिल का भी यूज कर सकते हैं यहाँ पे। और इसको मिक्स करके अच्छे से पका लेंगे ढक के। तो तब तक हमारा टमाटर पक रहा है, तब तक हम मिक्स वेज की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक बड़ा साइज़ का फूल गोभी है जिसको मैं धो के अच्छे से साफ़ करके ले ली हूँ। अच्छा गोभी था, इसमें कीड़े वीड़े नहीं थे। तो इसको हम बड़े बड़े पीसेस में कट कर लेंगे। और एक गाजर को मैं छील ली थी पहले ही अच्छे से धो के, उसको भी लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर ली हूँ गाजर को। और दो आलू भी छील के लंबे लंबे पीस में काट ली हूँ। इधर हमारा जो ये टमाटर था वो भी गल चुका है। तो यहाँ पर हम अब खड़े मसाले निकाल लेंगे, या तो पीस भी सकते हैं साथ में, नहीं तो निकाल भी सकते हैं। और इसको ठंडा करके और ग्रेवी बना लेंगे हम।
इधर हम एक कढ़ाई में तेल डाल दिए हैं और उसमें हम गोभी को फ्राई कर लेंगे, जब तक कि हमारा टमाटर ठंडा हो रहा है तब तक। पालक भी ठंडा हो चुका था, उबाल के, उबालने के बाद तो इसका मैं पेस्ट बना ली हूँ। ये देखिए यहाँ पे अच्छा पेस्ट बना ली हूँ टमा सॉरी, पालक का। इससे मैं आटा गूँथूँगी। तो देखिए यहाँ पे तब तक हमारा गोभी भी फ्राई हो चुका है, तब तक मैं पालक का प्यूरी बनाई हूँ तब तक। और इसके बाद हम क्या करेंगे, गाजर को और आलू को एक साथ फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए उतना ही फ्राई करना है हमें, इसको बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करेंगे। तीन चार मिनट ही फ्राई किए हम और इसको हम निकाल लेंगे। तो इधर हमारा जो टमाटर जो था वो भी ठंडा हो चुका है, तब इसको मिक्सी के जार में डाल के इसका हम बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर अच्छा सा पेस्ट बन चुका है। अब क्या करेंगे, कढ़ाई में तेल डाल दिए दो बड़े चम्मच, तेज़ पत्ता, थोड़ा जीरा, हींग और एक कटोरी से कम है ये ग्रेवी टमाटर वाला, वो डाल देंगे इसमें। ये मैं मिक्स वेज के लिए डाली हूँ। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च जीरा पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक और ये रहा कसूरी मेथी। नमक हम पहले टमाटर में भी डाले थे तो याद से ध्यान से डालेंगे हम। उसके बाद फ्राई किए हुए आलू और गोभी डाल देंगे, मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छा लाजवाब सब्ज़ी बनके तैयार होगा। इस तरीके से बनाएँगे तो बहुत फटाफट से बना भी सकते हैं। उसके बाद ढक के हम पकने देंगे सब्ज़ी को। इधर मैं दूसरा कढ़ाई ले ली हूँ, दूसरे तरफ़ गैस पे, उसमें हम घी डाल दिए हैं एक चम्मच, पनीर बनाएँगे और इसमें डालिए आधा चम्मच धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और थोड़ा सा कसूरी मेथी, एक चम्मच बेसन और इसमें हम पनीर को डाल देंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसको हम एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे बढ़िया से मसाले में। ये पूरा मसाले के साथ मिक्स हो जाएगा और अच्छे से फ्राई भी हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा पनीर भी फ्राई हो चुका है, इधर हमारा मिक्स वेज भी बनके तैयार हो चुका है। तो अब हम क्या करते हैं, पनीर का फिर से इसमें हम तेल डाल लेंगे दो बड़े चम्मच। उसी कढ़ाई में जीरा डाल दिए आधा चम्मच, हींग डाल दिए हैं और ये जो प्यूरी है टमाटर वाला जो बनाए थे एकदम क्रीमी क्रीमी टेक्सचर वाला प्यूरी बनके तैयार हुआ है, वो डाल देंगे। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल के और दो साथ में हरा मिर्च डाल दिए हैं। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसको ढक के पकने देंगे। तो यहाँ पर पका नहीं अभी, बीच बीच में मैं चला रही हूँ दो तीन मिनट के लिए ही। बीच बीच में चलाते रहेंगे और हमारा मसाला पकता रहेगा। तो तब तक मैं क्या करती हूँ, मसाला पक रहा है तब तक मैं चुकंदर का जो बीट रूट है उसको मैं पीस लूँगी। तो यहाँ पर दो चुकंदर था, उसको मैं अच्छे से धो के और छील के ले ली हूँ और छोटे छोटे पीसेस में कट करके मिक्सी के जार में डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाली हूँ दो तीन चम्मच और इसको, इसका भी हम अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे।
बढ़िया से प्यूरी बन चुका है, चुकंदर का भी, और तब तक हमारा मसाला भी भुन चुका है। तो ये देखिए यहाँ पे तेल भी ऊपर आ चुका है मसाले में, और कलर भी चेंज हो चुका है बढ़िया सा। तो हमारा मसाला भुन के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर मैं टोटल डेढ़ सवा गिलास पानी डाली हूँ। बहुत ज़्यादा पतली नहीं रहेगी क्योंकि पूड़ी के साथ खाएँगे तो लटपटी सी सब्ज़ी रहेगी। तो सवा गिलास पानी डाली हूँ। और पानी उबलने के बाद जो पानी में उबाल आ जाए हमारे ग्रेवी में, उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें पनीर डाल देंगे। पनीर डालने के बाद हम मिक्स कर लेंगे। ऊपर से डाल देंगे फ्रेश धनिया थोड़ा सा। तो लीजिए हमारी मसाला पनीर बनके तैयार है बिना लहसुन प्याज का। तो अब आटा गूँथ लेते हैं पूड़ी के लिए। तो दो बर्तन में मैं आटा गूँथ रही हूँ क्योंकि दो कलर का बनाऊँगी। तो आटा ले ली हूँ, उसमें नमक डाल दी हूँ, खरा जीरा डाली हूँ, थोड़ा सा अजवाइन क्रश करके हाथों से डाल दिए हैं। आधा चम्मच घी डाल दिए हैं मोयन के लिए ताकि खास्ता बने। मिक्स कर लेंगे मोयन को अच्छे से नमक को, उसके बाद हम पालक को डाल के आटा गूँथ लेंगे। इसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, बस पालक से ही आटा गूँथ जाएगा। तो अच्छा सा सॉफ्ट डो लगा लिया हमने पालक का। अब गूँथ लेते हैं बीट रूट का। तो बीट रूट का भी हम जो पहले नमक और घी और अजवाइन डाले थे उसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। उसके बाद हम बीट रूट डाल के पिसा हुआ पेस्ट डाल के अच्छे से इसका भी हम डो बना लेंगे। नर्म सॉफ्ट डो बना के हम तैयार कर लेंगे। बहुत ही अच्छा फूली फूली सी पूड़ी बन के तैयार होगी। इस तरीके से बनाएँगे तो एकदम कलरफुल थाली तैयार होगी। बच्चे बहुत पसंद करते हैं कलरफुल पूड़ियाँ खा के, बहुत ही बच्चे को भाते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, सारे पूड़ी बेल लेंगे एक साथ और उसके बाद हम तलेंगे। इतना लाजवाब, इतना टेस्टी बन के तैयार होगा ना ये थाली आपका। ज़रूर से बनाइएगा इस दिवाली कलरफुल थाली। तो मैं तो इसी तरीके से बनाती हूँ दिवाली में। कम समय में आसान से टेस्टी खाना बन के तैयार हो जाता है। अभी कार्तिक का मास भी चल रहा है और दिवाली के दिन भी बहुत लोग लहसुन प्याज नहीं खाते हैं, कार्तिक में भी नहीं खाते हैं। तो इस तरीके से खाना बना सकते हैं, इस तरीके से थाली बना करके तैयार कर सकते हैं आप लोग भी। अब बहुत ही आसान है इसको बनाना, बहुत कम समय में बना के तैयार कर सकते हैं। हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी थाली। पालक है, बीटरूट है, सब पनीर है, सब हेल्दी ही है। तो इस तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं आप लोग। तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा आप लोग और कमेंट में बताइएगा कि यह कैसा बना आप लोगों का ये थाली और कैसा है मेरा ये थाली। तो यहाँ पर सारे पूड़ियाँ मैं आप लोगों से बातें करते करते बेल ली हूँ। देखिए, बहुत ही लाजवाब थाली बन के तैयार होगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलरफुल पूड़ियाँ लग रहा है देखने में, लग रहा है ना बढ़िया।
तो अब हम तल लेंगे सारी पूड़ी को एक साथ। बहुत ही फूली फूली सी पूड़ियाँ बन के तैयार होगा। तो ये देखिए कितना अच्छा बढ़िया फुला फुला सा पूड़ियाँ बन के तैयार हो रहा है। एकदम सुपर लाजवाब। तो आप लोग ज़रूर से इस दिवाली कलरफुल थाली बना के तैयार कीजिएगा। इस थाली में और भी बहुत कुछ बना सकते हैं। तो मैं इतना ही बनाई हूँ आज के लिए। तो आप लोग ज़रूर से एक बार मेरे वीडियो देख के ट्राई कीजिएगा, बनाइएगा। आप बहुत फटाफट से बना सकते हैं, बहुत कम समय में बना के तैयार कर सकते हैं, क्योंकि त्योहारों का दिन होता है तो टाइम नहीं होता हमारे पास बहुत ज़्यादा कुछ बनाने का। तो इस तरीके से बिना लहसुन प्याज का थाली बना के तैयार कर सकते हैं, एकदम टेस्टी और हेल्दी। बहुत ही लाजवाब थाली बन के तैयार हो जाएगा बहुत ही कम समय में। तो देखिए हम बातों बातों में यहाँ पर सारा पूड़ियाँ भी तल लिए हैं। तो एकदम कलरफुल पूड़ियाँ देखने में लग रहा है लाजवाब। तो चलिए फटाफट से खाना सर्व कर लेते हैं, सारा खाना हमने बना लिया है। तो ये रहा गुड़ वाली खीर, जिसको लापसी भी बोलते हैं, खरना में भी बनाई जाती है हमारे तरह तरफ़ जो छठ वाला खरना होता है, उसमें भी ऐसे ही खीर बनाई जाती है। और मैं भी करती हूँ तो ऐसे ही बनाती हूँ। खरना वाला खीर जो बनाती हूँ, गुड़ वाली ऐसे ही बनाती हूँ। तो ये रहा मिक्स वेज या और पालक पनीर, सॉरी पालक पूड़ी और बीट रूट की पूड़ी और ये अनरसा बनाई थी मैं कल, उसी, वही है। अगर इसका रेसिपी आप लोगों को चाहिए तो कमेंट में बताइएगा। अनरसा का रेसिपी मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। ये अलग तरह से रस बनाई हूँ। अगर चाहिए तो ज़रूर से बताइएगा। तो फिर मिलते हैं किसी आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।